Kanpur Encounter का मास्टरमाइंड Vikas Dubey गिरफ्तार हो गया है। आपको बता दें, कानपुर के चौबेपुर में दो व तीन जुलाई की रात दबिश में पुलिस टीम पर हमला कर सीओ सहित आठ जांबाजों का हत्यारा पाँच लाख का इनामी Vikas Dubey मध्य प्रदेश के उज्जैन से गिरफ्तार हुआ है। सैकड़ों पुलिस टीम के साथ एसटीएफ को बीते सात दिन में चकमा दे रहा Vikas Dubey हरियाणा के फरीदाबाद से उज्जैन पहुंच गया। उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा इनामी गैंगस्टर Vikas Dubey उज्जैन से गिरफ्तार हुआ है। अब मध्य प्रदेश पुलिस ने उसको यूपी पुलिस को सौंपा है, उसकी आधिकारिक तौर पर गिरफ्तारी हो चुकी है। उज्जैन के जिला कलेक्टर आशीष सिंह ने बताया कि Vikas Dubey महाकाल का दर्शन करने मंदिर में जा रहा था। उसी समय सुरक्षा कर्मियों ने उसको पहचाना और कंट्रोल रूम को सूचना दी। इसके बाद Vikas Dubey वहां पर चिल्ला चिल्ला कर कहने लगा कि मैं ही Vikas Dubey हूँ। इसके बाद पुलिस की टीम ने उसको पकड़ा और कंट्रोल रूम में लेकर गई। कानपुर का कुख्यात गैंगस्टर और आठ पुलिसकर्मियों की हत्या का आरोपित Vikas Dubey उज्जैन में सुबह सात पैंतालीस अपने कुछ साथियों के साथ महाकाल मंदिर में दर्शन के लिए आया था। इस दौरान वहां तैनात सुरक्षा कर्मियों को शक हुआ तो उन्होंने पुलिस को सूचना दी। पुलिसकर्मी उसे चौकी लेकर पहुंचे। बाद में उज्जैन एसपी मनोज सिंह दुबे को गिरफ्तार कर कंट्रोल रूम में ले गए। महाकाल थाना पुलिस युवक को गाड़ी में बैठाकर कंट्रोल रूम तरफ लेकर गई। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि मध्य प्रदेश पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। कानपुर में वारदात के बाद से ही मध्य प्रदेश पुलिस अलर्ट मोड पर थी। मध्य प्रदेश पुलिस को इंटेलिजेंस से कुख्यात अपराधी Vikas Dubey के उज्जैन आने की सूचना मिली थी। इसी आधार पर महाकाल थाना पुलिस ने विकास की गिरफ्तारी की है। अपराधी चाहे कितना ही बड़ा हो, हमारी पुलिस किसी को भी छोड़ती नहीं है। Vikas Dubey हमारी कस्टडी में है। Vikas Dubey प्रारंभ से ही क्रूरता की हदें पार करता रहा है। अब उसको उसके कृत्यों की सजा जरूर मिलेगी। आपको बता दें, Vikas Dubey ने महाकाल मंदिर की दो सौ पचास रुपये की पर्ची भी कटाई और जैसे आम लोग दर्शन करते हैं वैसे ही दर्शन करने लाइन में लगा था। उसे एनकाउंटर का डर भी था। यही कारण है कि उससे अपने आप को सरेंडर किया है। तमाम सवाल भी इसके बाद उपज रहे हैं कि Vikas Dubey इतनी सख्ती के बाद मध्य प्रदेश में कैसे प्रवेश कर गया और उज्जैन तक कैसे पहुंचा। एसपी मनोज सिंह तुरंत महाकाल चौकी पर पहुंचे और इस मामले में आगे पूछताछ की जा रही है। बाद में उसे महाकाल थाने के बाद किसी सुरक्षित स्थान पर ले जाया गया है, जहां उससे पूछताछ की जा रही है।